ख़वातीन और हज़रात, मैं annu kapoor हाजिर हूँ। स्वागत करता हूँ, एहतराम करता हूँ आप सबका, आप सभी रसिक श्रोताओं का हिंदी सिनेमा से जुड़े सच्चे किस्से, कहानियों और मीठे मीठे गीतों के इस प्रोग्राम में जिसका नाम है suhana safar with annu kapoor, सिर्फ बानवे पॉइंट सात big F M पर। कहने को तो उन्नीस सौ पचपन से लेकर पचासी तक तीस साल का suhana safar है ये, मगर इन तीस सालों के अंदर इतनी कहानियां, इतने गीत भरे पड़े हैं कि अगर ऊपर वाला मुझे तीस जन्म भी बख्शे तो मैं आपको ये सुनाता रहूंगा, फिर भी शायद कुछ कहानियां बच जाएं। इतना विशाल समंदर है ये। तो करता हूं आज के शो का आगाज। शुरुआत किशोर कुमार से, जो अपनी आदतों के चलते अजीब गरीब सिचुएशन में घिर जाते थे, मगर अपने हुनर के चलते वे ऐसी सिचुएशन से अच्छी तरह निपट भी लिया करते थे। उन्हीं से जुड़ा एक मज़ेदार किस्सा आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। बात है सन उन्नीस सौ तिहत्तर में आई फिल्म एक मुट्ठी आसमां की। इसका म्यूजिक मदन मोहन दे रहे थे। इस फिल्म में एक ही गीत है, हर कोई चाहता है एक मुट्ठी आसमां। इस गीत को मदन मोहन जी किशोर से गवाना चाहते थे। मदन मोहन जी ने किशोर कुमार से बात की और किशोर कुमार ने हाँ भी कर दी। जब रिकॉर्डिंग की तारीख पता चली तो किशोर कुमार सोच में डूब गए। दरअसल रिकॉर्डिंग की जो तारीख तय हुई थी उस दिन किशोर कुमार को शाम चार बजे की फ्लाइट से एक ओवरसीज ट्रिप पर जाना था और उसी दिन उन्होंने पंचम को भी रिकॉर्डिंग के लिए सुबह का समय दे रखा था। इतने टाइट शेड्यूलिंग के बावजूद आखिर में उन्होंने मदन मोहन को भी रिकॉर्डिंग के लिए समय दे ही दिया। मदन जी के गाने की रिकॉर्डिंग फेमस स्टूडियो में होनी थी और पंचम दा की रिकॉर्डिंग फिल्म सेंटर में। दोनों जगह दूर दूर थी। किशोर कुमार को सुबह ग्यारह बजे तक पंचम दा के साथ रिकॉर्डिंग करनी थी और उसके बाद उन्हें मदन जी की रिकॉर्डिंग पर पहुंच जाना था। रिकॉर्डिंग का दिन आया और एज पर शेड्यूल किशोर पहुंच गए आर डी बर्मन की रिकॉर्डिंग में। रिकॉर्डिंग शुरू हुई, टाइम लंबा खिंच गया। मदन मोहन की रिकॉर्डिंग में जाने का ख्याल ही नहीं आया, मगन हो गए। उधर फेमस स्टूडियो में मदन मोहन रिकॉर्डिंग की सारी तैयारी कर किशोर का इंतजार कर रहे थे। दो घंटे तक इंतजार करने के बाद जब किशोर कुमार नहीं आए तो मदन जी का पारा थोड़ा खिसकने लगा। एक असिस्टेंट को बुलवाने भेजा। असिस्टेंट फिल्म सेंटर पहुंच गया। मदन मोहन के असिस्टेंट ने वहां पहुंचकर किशोर कुमार को बताया कि मदन साहब उनका स्टूडियो में इंतजार कर रहे हैं, गुस्से में हैं।
किशोर कुमार के होश फाख्ता हो गए। दोपहर हो चुकी थी, शाम को फ्लाइट भी पकड़नी थी और इधर गाने का कुछ काम बचा हुआ था। अब करें तो क्या करें। तब किशोर कुमार ने सोचा कि पंचम तो दोस्त है, उसे तो वो किसी तरह संभाल लेंगे, मगर मदन मोहन को संभालना भारी पड़ जाएगा। इसलिए वो पंचम के इधर उधर होते ही चुपचाप पीछे के दरवाजे से भागे और सीधे फेमस स्टूडियो पहुंच गए। पहुंचकर मदन मोहन जी से माफी मांगी और रिकॉर्डिंग शुरू की। अब इधर पंचम को जब पता चला कि किशोर स्टूडियो में दिख नहीं रहे तो उन्होंने किशोर की तलाश शुरू कर दी। यार अभी तो यहां था। काफी देर खोजने के बाद पंचम को पता चला कि मदन जी का एक असिस्टेंट आया था और उन्हें फेमस स्टूडियो में ले गया है रिकॉर्डिंग के लिए। अब पंचम भागे फेमस स्टूडियो ताकि किशोर कुमार को पकड़कर वापस ले आए और खुद के गाने की रिकॉर्डिंग कंप्लीट कर सकें। जब पंचम फेमस स्टूडियो पहुंचे तब किशोर कुमार मदन मोहन का गाना रिकॉर्ड कर रहे थे। अब दोनों म्यूजिक डायरेक्टर्स को एक साथ देखकर किशोर कुमार टेंशन में आ गए कि कहीं ये दोनों मिलकर यहां उनका तमाशा ना खड़ा कर दें। वो फटाफट पंचम के पास आए और उनसे रिक्वेस्ट की कि भाई थोड़ी देर दे दो, बस मैं इनका गाना खत्म करके सीधा तुम्हारे पास आता हूं, तुम्हारा गाना पूरा करके ही मैं फ्लाइट पकड़ूंगा विदेश जाने की, बस तुम चलो मैं आता हूं। तो इस तरह किशोर ने पंचम को किसी तरह मनाकर वापस फिल्म सेंटर भेज दिया। पंचम के जाते ही किशोर कुमार ने मदन मोहन के पास जाके उन्हें कहा कि दादा माफ़ कीजिएगा, मैं आपकी रिकॉर्डिंग के बारे में भूल ही गया था और वहाँ पंचम का गाना भी अधूरा छोड़ के आया हूँ, अगर हो सके तो आप थोड़ा जल्दी कर लीजिए ताकि विदेश जाने से पहले उसका गाना भी रिकॉर्ड हो जाए, वरना वो अटक जाएगा। तब मदन मोहन ने फटाफट रिकॉर्डिंग शुरू की और एक टेक में ही ये गीत रिकॉर्ड हुआ, हर कोई चाहता है एक मुट्ठी आसमां। किशोर कुमार वहां से फटाफट पंचम के पास भागे और आर डी बर्मन का गाना भी कंप्लीट किया। इस तरह भागम भाग में रिकॉर्ड हुआ गाना हर कोई चाहता है एक मुट्ठी आसमां।
सुनते रहिए रेडियो का number one show Suhana Safar with Annu Kapoor, सिर्फ ninety two point seven Big F M पर।
याद दिलाना चाहूंगा आपको फिल्म वो कौन थी का एक अमर गीत, संगीत मदन मोहन साहब का, नगमा निगार जनाब राजा मेहंदी अली खान साहब। लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो न हो, शायद इस जन्म में मुलाकात हो न हो।
याद दिलाना चाहूंगा मुखड़े की पंक्तियां। वो पंक्तियां थीं, पास आइए कि हम नहीं आएंगे बार बार, पास आइए कि हम नहीं आएंगे बार बार, बाहें गले में डाल के हम रोले जार जार, आंखों से फिर ये प्यार की बरसात हो ना हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो। सब इस गाने की शूटिंग स्टार्ट हुई, मुखड़ा पिक्चराइज हुआ, लेकिन जैसे ही अंतरे को शूट करने की बारी आई और रिहर्सल के दौरान, लिपसिंग करने के दौरान, साधना जी ने महसूस करना शुरू किया कि उनके दिल की धड़कनें बढ़ गई हैं, कुछ अजीब सी कैफियत हो गई। और जब शॉट होना था ये कि पास आइए कि हम नहीं आएंगे बार बार, तो अचानक साधना जी की आंखों से ज़ारो कतार आंसू बहने लगे। शुरू शुरू में इन आंसुओं को देखकर जो कोरियोग्राफर थे सूर्य कुमार जी, उनको लगा कि साधना जी इन्वॉल्व हो गई हैं और परफॉर्म कर रही हैं। मगर शॉट के कट होने के बावजूद जब साधना जी का रोना बंद नहीं हुआ, तब पूरी यूनिट को यह पता चल गया कि ये तो असल में आंसू बह रहे हैं। डायरेक्टर राज खोसला सेंसिटिव आदमी थे। साधना जी से पूछा गया क्या बात है। साधना जी ने कहा कि ये लफ्ज ऐसे हैं, ये बोल ऐसे हैं कि मैं बहुत ओवरवेल्म्ड हो रही हूं, मैं इतनी जज्बाती हो गई हूं, इतनी भावुक हो गई हूं कि मैं अपने आप को रोक नहीं पा रही। अपने आप जैसे ही जरा से लफ्ज मेरे जहन में आते हैं, मैं गुनगुनाना शुरू करती हूं तो आंख से झरझर आंसू बहने लगते हैं। पता नहीं क्या चोट कर दिए इन शब्दों ने कि बस आंखें भर आईं। दोस्तों, ये जो घटना थी भावुक होने की, इमोशनल होने की, आप ताज्जुब करेंगे कि काफी देर तक साधना जी शूटिंग नहीं कर पाई और घंटों तक शूटिंग रोक देनी पड़ी। ये था जादू इस गीत का। अमर गीत है ये। साहिर का एक गाना याद आ रहा है, कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया, कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया, बात निकली तो हर एक बात पे रोना आया, हम तो समझे थे कि हम भूल गए हैं उनको, हम तो समझे थे कि हम भूल गए हैं उनको, आज ये क्या हुआ किस बात पे रोना आया, आज ये क्या हुआ किस बात पे रोना आया। और जो शेर अब सुनाने जा रहा हूं, आप सबकी तवज्जो चाहूंगा कि कौन रोता है किसी और की खातिर ए दोस्त, कौन रोता है किसी और की खातिर है दोस्त, सबको अपनी ही किसी बात पे रोना आया, सबको अपनी ही किसी बात पे रोना आया। इसी वजह से साधना रो पड़ी होंगी, पता नहीं दिल के कौन से तार छिड़ गए हों कि पास आइए कि हम नहीं आएंगे बार बार, बाहें गले में डाल के हम रोले जार जार, आंखों से फिर ये प्यार की बरसात हो ना हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो। क्यों भर आई आंखें लता मंगेशकर की मदन मोहन के लिए? क्यों मदन मोहन ने कहा कि लता, आज जो तुमने कहा है उससे बड़ा सम्मान मेरे जीवन में कोई और नहीं हो सकता।
सुनते रहिए रेडियो का number one show Suhana Safar with Annu Kapoor, सिर्फ ninety two point seven Big F M पर।
मदन मोहन, ये नाम वो नाम है जिसके बिना हिंदी सिनेमा का संगीत अधूरा है। जैसे हर फूल की अपनी एक महक होती है, उसी तरह मदन मोहन के संगीत की खुशबू बिल्कुल जुदा थी। बेहतरीन से बेहतरीन संगीत और गीत देने के बावजूद उनके किसी गीत को कभी कोई फिल्म फेयर अवार्ड नहीं मिला। उन्नीस सौ सत्तर की फिल्म दस्तक के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड मिला, मगर फिल्म फेयर अवार्ड नहीं मिला। तीन बार नॉमिनेट जरूर किया गया। पहली बार नाइनटीन सिक्सटी टू में अनपढ़ के लिए, दूसरी बार नाइनटीन सिक्सटी फोर की फिल्म वो कौन थी के लिए, और तीसरी बार फिल्म मौसम के लिए। तीनों बार नॉमिनेशन हुआ मगर अवार्ड नहीं मिल पाया। इस बात की तकलीफ लता जी को बहुत ज्यादा हुई जब साल उन्नीस सौ चौंसठ की फिल्म वो कौन थी के लिए मदन मोहन को नॉमिनेट किया गया, मगर हर बार की तरह यह अवार्ड जब नहीं मिला, इस बात को सुनकर लता जी रो पड़ी। अब बताने की जरूरत नहीं कि वो कौन थी का संगीत और उसका जादू क्या था। लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो ना हो, नैना बरसे रिमझिम। लता जी का कहना है कि आज भी वो गीत अगर अपने शो में ना गाएं तो मानिए शो अधूरा सा लगता है। ये गाने कल भी पॉपुलर थे और आज भी पॉपुलर हैं। मदन जी को अवार्ड ना मिलने के लिए लता इतनी दुखी हुई कि उन्होंने मदन भैया को फ़ोन किया कि भैया आज मुझे तकलीफ हो रही है, इस फिल्म के लिए आपको अवार्ड नहीं मिला, मुझे रोना आ रहा है। तब मदन जी बोले, मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मुझे इस फिल्म के लिए अवार्ड मिला या नहीं, मेरे लिए इस अवार्ड से बड़ा अवार्ड ये है कि आज हिंदुस्तान की सबसे बड़ी गायिका लता मंगेशकर मेरे लिए दुखी हो रही है।
और मेरे लिए आंसू बहा रही है। इससे बड़ा सम्मान और क्या हो सकता है। तुमने जो मान मुझे दिया है, तुमने जो प्रेम दिया है, उसके सामने सारे अवार्ड छोटे हैं। वापस आकर बताऊंगा कि भिंडी मीट खिलाया मदन मोहन ने और उसके बाद गाना गवाया मदन मोहन ने। आप सुनते रहें Suhana Safar with Annu Kapoor.
सुनते रहिए रेडियो का number one show Suhana Safar with Annu Kapoor, सिर्फ ninety two point seven Big F M पर।
Madan Mohan great musician, great music director, मगर इंडस्ट्री के सब लोगों को मालूम था कि जितने वो ग्रेट म्यूजिक डायरेक्टर हैं उतने ही ग्रेट कुक भी हैं। तो आज मैं आपको मदन जी का एक ऐसा किस्सा सुनाने जा रहा हूं। एक दिन मदन मोहन जी ने फोन किया मन्ना दा को और कहा कि अगर कुछ नहीं कर रहे हो तो लंच टाइम में घर आ जाओ। फिल्म इंडस्ट्री में खासकर म्यूजिक के फील्ड में सबको ये पता था कि मदन जी खाना बहुत अच्छा बनाते हैं। मन्ना दा ने भी सोचा दोपहर में बुलाया, लंच टाइम पे पहुंच जाएंगे, जरूर वो स्पेशल कुछ पका रहा है। उन्होंने कहा बस आता हूं, और वो चल दिए। जब वो मदन जी के सिटिंग रूम में बैठे तो कुछ महकी महकी सी खुशबू आने लगी। अब मन्ना दा से रहा नहीं गया और पूछ ही डाला, क्या बना रहे हो? मदन मोहन बोले, भिंडी मीट बना रहा हूं। भिंडी और मीट? मन्नाडे ने कहा कि कुछ कॉम्बिनेशन नहीं है यार। मदन मोहन ने कहा अलग है, है बड़ा टेस्टी, खा के बताना। भिंडी मीट सामने आया, देखने में बड़ा डिलिशियस यमी लग रहा था। मन्नाडे ने खाना शुरू किया और देखते देखते इस लज्जत की वजह से पूरी प्लेट चट कर गए और मदन जी की तारीफ पे तारीफ करने लगे, टोटली दीवाने हो गए। अब जब खाना पूरा खा लिया तो मदन जी ने कहा यार मैंने एक धुन बनाई है, जरा सुनो। मन्नाडे ने कहा सुनाओ। मन्नाडे जी ने धुन सुनी, पसंद आ गई। अब मदन मोहन जी ने कहा कि अगर धुन तू गाएगा तो अगली बार फिर से तुझे भिंडी मीट बनाकर खिलाऊंगा। <laughs> और तो इस तरह भिंडी मीट के बहाने मदन मोहन जी ने मन्नाडे से गाना गवा लिया। ये गीत था कौन आया मेरे मन के द्वारे, पायल की झनकार लिए। फिल्म थी नाइनटीन फिफ्टी सेवन की देख कबीरा रोया। इसके गीतकार थे राजेंद्र कृष्ण और ये गाना किशोर कुमार के भाई अनूप कुमार पे पिक्चराइज्ड है। अशोक कुमार उर्फ दादा मुनि ने देवानंद को एक स्टूडियो के बाहर देखा और इसके बाद वो रोल दिलवा दिया जो वो खुद कर रहे थे। ये किस्सा क्या था आपको सुनाऊंगा।
सुनते रहिए रेडियो का number one show Suhana Safar with Annu Kapoor, सिर्फ ninety two point seven Big F M पर।
अब जो किस्सा मैं आपको सुनाने जा रहा हूं वो अशोक कुमार जी ने अपने एक इंटरव्यू में खुद कहा है और इस किस्से की तस्दीक की है देव साहब ने अपनी किताब में भी। बताते हैं कि ये बात उन्नीस सौ अड़तालीस की है जब अशोक कुमार फिल्म जिद्दी कर रहे थे। शूटिंग बस अभी शुरू ही हुई थी, पहला ही दिन था। एक सीन करने के बाद अशोक कुमार फ्लोर से बाहर आए किसी काम से, स्टूडियो से बाहर देखा तो एक नौजवान खूबसूरत लड़का स्मार्ट खड़ा है बाहर। बातों ही बातों में अशोक कुमार ने उस लड़के से पूछ डाला, क्या काम है, क्या नाम है? लड़के ने बोला, सर मेरा नाम देवानंद है, मैंने एक फिल्म की है, चल नहीं पाई, बड़ी मेहरबानी होगी अगर कुछ काम दिला सकें। दादा मुनि को इस लड़के में आत्मविश्वास नजर आया। लड़का खूबसूरत था, स्मार्ट था। दादा मुनि ने कहा, आओ मेरे साथ अंदर। अंदर पहुंचकर दादा मुनि ने इस लड़के देवानंद को इंट्रोड्यूस करवाया डायरेक्टर शाहिद लतीफ से और कहा कि जो रोल मैं कर रहा था वो रोल आप इस लड़के को दे दो। डायरेक्टर हक्का बक्का रह गया। उसने कहा, साहब ये कैसे हो सकता है? मना कर दिया। इस फिल्म का निर्माण बॉम्बे टॉकीज में हो रहा था। प्रोड्यूसर्स की टीम ने भी मना कर दिया। मगर पता नहीं क्या बात थी कि अशोक कुमार अपने फैसले पर अड़ गए। उन्होंने हर तरह से कोशिश की कन्विंस करने की, रिक्वेस्ट की प्रोड्यूसर से, डायरेक्टर से कि देखो भाई इस लड़के को मौका दे दो, और देखो अभी एक दिन की तो शूटिंग हुई है, कोई नुकसान नहीं होगा, और हां अगर ये लड़का ठीक से काम नहीं कर पाया तो मैं तो हूं, मैं कर लूंगा, मगर मेरी बात पे यकीन करो और एक चांस दे दो। अशोक कुमार बहुत बड़े स्टार थे, उनकी जिद के आगे प्रोड्यूसर्स को झुकना पड़ा और देवानंद को उनके कहने पर वो रोल दे दिया गया जो खुद अशोक कुमार कर रहे थे। पहले ही दिन देवानंद ने एक शॉट के आठ टेक दे डाले। इतने ज्यादा रीटेक से परेशान होकर डायरेक्टर साहब ने अशोक कुमार साहब को स्टूडियो में समन किया और कहा कि ये लड़के के अंदर कोई बस नहीं है, इतने सारे रीटेक दे रहा है, इसके बस की बात नहीं है और आप वापस आ जाइए। लेकिन दादा मुनि को पता नहीं क्या था, उनको लगा कि ये लड़का ठीक काम करेगा, बात क्या है। तब जाकर देवानंद से उन्होंने पूछा कि क्या हो रहा है, तू क्यों कॉन्फिडेंस लूज कर रहा है? और बात की तह में जानने की कोशिश की तो दादा मुनि को पता चला कि हमारे डायरेक्टर साहब जो शाहिद लतीफ़ साहब हैं वो ठीक से सीन को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे। इस कंफ्यूजन की वजह से ये जो न्यू कमर देवानंद था जिसने एक ही फिल्म की थी वो और ज्यादा कंफ्यूज हो रहा था। देवानंद दादा मुनि के समझाने पर, एक्सप्लेन करने के ऊपर कन्विंस हो गए, आत्मविश्वास बढ़ गया, कॉन्फिडेंस आ गया और अब शॉट्स जो थे सिंगल टेक में ओके होने लगे। और इस तरह से देवानंद बन गए अशोक कुमार की जगह फिल्म जिद्दी के हीरो। ये अपने आप में एक ऐसी घटना है जो मैंने कभी पहले इससे सुनी नहीं। याद दिलाना चाहूंगा फिल्म कटी पतंग का एक गीत, जिस गली में तेरा घर ना हो बालमा, मुकेश जी ने गाया गीत, written by Anand Bakshi, composed by R D Burman. बहुत परेशानी हो रही थी इस गाने की शूटिंग करने में, कैसे समस्या का समाधान निकाला गया।
सुनते रहिए रेडियो का number one show Suhana Safar with Annu Kapoor, सिर्फ ninety two point seven Big F M पर।
चर्चा फिल्म कटी पतंग की, गुलशन नंदा के नॉवेल पर आधारित ये film, starring Rajesh Khanna, Asha Parekh, music by R D Burman, lyrics by Anand Bakshi. एक गाना मुकेश जी का, मुकेश जी के द्वारा गाए हुए बहुत कम गाने हैं जो राजेश खन्ना के ऊपर पिक्चराइज हैं। बिना बदरा के बिजरिया बंधन फिल्म का गाना है, लेकिन ये गाना बहुत बहुत सुपरहिट गाना है। जिस गली में तेरा घर ना हो बालमा, उस गली से हमें गुजरना नहीं। इस गाने की शूटिंग नैनीताल की झील में हुई है। सारी यूनिट तैयार, स्टार्स तैयार, लीजिए शूटिंग शुरू हुई। लेकिन डायरेक्टर साहब जो भी फ्रेम लगाते थे उसमें उनको बहुत सारी डिस्टर्बेंसेस का सामना करना पड़ रहा था। वो चाहते थे कि फ्रेम में झील का पानी दिखे और दिखे हीरो हीरोइन राजेश खन्ना और आशा पारेख, लेकिन जो उस झील में दूसरे जो टूरिस्ट थे वो अपनी अपनी बोट्स में कैमरे के सामने बार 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 आकर पूरे फ्रेम को डिस्टर्ब कर देते थे और डायरेक्टर को वो डिजायर्ड इफेक्ट के शॉट्स नहीं मिल पा रहे थे। समझ में नहीं आया कि क्या करें और भीड़ इतनी ज्यादा किनारे के ऊपर बढ़ गई थी कि यूनिट को, प्रोडक्शन को एक फैसला लेना पड़ा कि इस हालात के अंदर शूटिंग नहीं हो सकती है। उस दिन की शूटिंग पैकअप कर दी गई। अब करें तो क्या करें, इसलिए प्रोडक्शन ने डिसाइड किया अगले दिन कि इस नैनी इस नैनीताल की झील पे चलने वाली जितनी बोटें हैं सबकी सब हायर कर ली जाएं। कॉस्ट तो बढ़ जाएगी, लेकिन गाने को पिक्चराइज शूट करने का इस जगह पर और कोई उपाय नहीं था। लिहाजा प्रोड्यूसर ने नैनीताल झील पे चलने वाली सारी की सारी बोट्स खुद हायर कर ली। इसका मतलब है बाहर का टूरिस्ट अलाउ ही नहीं है, सारी बोट्स हमारे अपने प्रोडक्शन की हैं और उस प्रोडक्शन की हायर की हुई बोट्स जो थी उसके ऊपर प्रोडक्शन के ही लोगों को बिठा दिया गया और इस तरह से पासिंग शॉट्स दिए गए और इस तरह से इस गाने की शूटिंग संपन्न हुई। ये सारी कहानियां, किस्से पूरी कोशिश करते हैं कि जांच पड़ताल के बाद ही आप तक पहुंचाए जाएं। मैंने देखा है ऊल जलूल कहानियां जिनका रियलिटी से कोई मतलब नहीं है, ऑथेंटिसिटी से कोई मतलब नहीं है, मार्केट में बिखरी हुई हैं। लेकिन अगर जेन्युइन, ऑथेंटिक, सच्ची कहानियां आपको सुननी है तो आप सुनते रहिए suhana safar with Annu Kapoor, सिर्फ बानवे पॉइंट सात big F M पर। अगर आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो एस एम एस कीजिए, लिखिए बिग स्पेस दीजिए suhana safar और लिख डालिए अपना मैसेज या सवाल और भेज दीजिए five five four five four पर। आप हमारा ये शो big F M के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर भी सुन सकते हैं। फेसबुक पर मुझसे कांटेक्ट करने के लिए लाइक कीजिए मेरा official Facebook page Facebook slash Suhana Safar with Annu Kapoor.
आप सुन रहे हैं रेडियो का number one show Suhana Safar with Annu Kapoor, सिर्फ ninety two point seven Big F M पर।